हेलो दोस्तों नमस्कार मैं हूँ ग्यानिन सिंग सिब्भू और आप दिख देने अपना फेबरेट चैनल एटू जेट कॉंसेट दोस्तों आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं प्रोड़क्ट आप हिंदुस्तान यूनि लिवर यानि एक और प्रोड़क्ट एक और फुल डेटेल से बताएंगे कि एक होलसेलर को एक पेटी कितने में पढ़ता है और वो रेटेलर को कितना बेश सकता है और अगर एक रेटेलर पूरी पेटी लेता है तो कितना फायदा होता है और अगर वो पत्ते में खरीता है तो उसे कितना फायदा होता है तो बहुत सार चीज़ें आपको समझाने वाले हैं इसमें और अच्छे से आपको बताने वाले हैं तो वीडियो को पूरा देखिएगा बहुत जादा वीडियो बड़ी नहीं होने वाले हैं क्लिनिक प्लस 50 पैसे वाले और क्लिनिक प्लस 1 रुपए वाले तोनों के हम wholesale और retail price पर बात क्लिनिक प्लस 50 पैसे वाले का ये पूरा बॉक्स है देख सकते हैं कुछ इस तरीके का जहां पर कोड होता है CBU कोड होता है company का और इसके बाद यहां पर क्लिनिक प्लस आपको मिल जाएगा health sample strong and large और बात करेंगा दोस्तों तो इस पूरे पेटी में आपको 304 पाउच यान बादार की प्लस था धिक है तot तो दोस्तों Crossing cache यूरे चार टिल पैकेज होता है तो सबसे पहले हम इसे खोलते हैं और सभी लोग जानी रहे हैं देखी रहें हैं अगर आप एक दुकांदार है या हर घर में इस्तिमाल होता है तो इसे देखते है तो इस तरीके की चार प्रैक्ट आते हैं पैकिंग काफी अच्छी आती है दोस्तों ठीक है तो देख सकते हैं कुछ इस तरीके का होता है और यहाँ पे आपको लिखा मिल जाएगा पचास पैसे वाला ठीक है जो की 20% आपको एक्स्ट्रा मिलता है तो इस तरीके की पूरी पेटी होती है दोस्तों इस तरीके का तो इसकी wholesale को क्या price पढ़ती है और retailer को क्या price पढ़ती है ये चीज हम बताएंगे और scheme क्या चल लेगे इस time क्या scheme अगर लेते हैं तो कितना आपको और सस्ता बढ़ जाएगा तो सारा कुछ calculate करके बताते हैं तो वीडियो को पूरा देखिएगा तो दोस्तो क्लीनी प्लस 50 पैसे वाली की price की बात किया जा तो इस time ये आपको 880 रुपय का पढ़ता है ठीक है 880 रुपय में दोस्तों जैसे कि मैंने आपको बताया कि इसमें 204 पीस है तो हम इसे भाग करते हैं 204 से ठीक है तो दोस्तों देख सकते हैं 0.38 पैसे पढ़े हैं एक पीस जो की एक पीस ये होता ये 0.38 पैसा पढ़ा है ठीक है एक पत्ते में जो एक पत्ता होता है जैसे ये चार पत्ता इसमें एक पत्ता जो ये होता है इसमें 24 पीस होता है तो हम 24 से इसे गुड़ा करेंगे यानि एक पत्ते की जो कीमत निकल के आएगी दोस्तों वो 9 रुपय 16 पैसे आती है और ये एक रीटेलर को ये wholesale प्राइज है रीटेलर को 10 रुपय में ये पढ़ता है और 12 रुपय एक माले यानि कि 10 रुपय लगा के 2 रुपय बेंपिट होती है एक रीटेलर को ठीक है तो द लगबग आपको 2% का लेस मिल जाता है यानि कि अगर आपको 2% का लेस मिलता है दोस्तों तो ये आपको पढ़ जाता है 862 रुपय है ठीक है दोस्तों लेकिन दोस्तों ये जो लेस है ये ये पहले से था लेकिन इस टाइम अगर आप इसे slap की बात किया जा है तो इसमें यानि रिटेलर को आप आराम से 900 रुपए में बेश सकते हैं तो इसमें आपको 304 पीस है ठीक है और गुड़े 24 यानि लगबग 9 रुपए 37 पैसे पढ़ जाएगा कि रिटेलर को अगर रिटेलर पेटी लेता है ठीक है दोस्तों वैसे इसे रिटेलर खास दोर से पेटी भी और वैसे भी बहुत लोग कई बहुत ज़्यादा बार्गेनिंग करके ले लेते हैं तो साड़े 9 रुपए भी पढ़ जाता है तो अगर आपको रिटेलर है आप और साड़े 9 रुपए आपको मिल जाता है तो आपके लिए अच्छा है क्योंकि इसमें आपको बहुत ज़् पैसे भी नहीं लगाने पड़ेंगे और आपको अच्छा प्राइस भी मिल जाता है तो दोस्तों क्लीनिक प्लस 50 पैसे वाले के बाद अब हम बात करेंगे क्लीनिक प्लस 1 रुपए वाले का बॉक्स और देख सकते हैं यह काफी बहतरीन काफी अच्छी पैटी आती है दोस च्यारे प्लस 50% आपको एक्ष्टरा मिलता है ठीक है दोस्तों तो यहां पे मिल जाएगा आपको क्लीनिक प्लस हैल्थ सैम्पू स्ट्रांग एंड लॉर्ण और इसके बाद बात करें दोस्तों इससे वाड़ी अंदर की प्राइस पढ़ती है और रेटेलर को क्या प्राइस पढ़ती है ठीक है इसको कितना फायदा होता है और इसमें स्कीम क्या चल ला है तो इसको यार वीडियो को पूरा देखिएगा काफी आपको समझ में आएगा नहीं तो समझ में नहीं आपाएगा आपके ठीक है तो चलिए calculate करके आपको अच्छे से बताते हैं ठीक है तो यार इसकी पूरी पेटी की जो wholesaler को जो पूरा पेटी गिरता है वो आता है 720 रुपे में ठीक है तो 720 रुपे में जैसे के मैंने आपको बताया कि 960 पीस इसमें रहते हैं तो 720 में हम भाग करेंगे 960 का तो एक पीस 0.75 पैसे जो की एक रुपे वला होता है यह 75 पैसे आपको पढ़ता है इसमें 16 पीस होते हैं एक पत्ते में यानि 12 रुपे एक wholesaler को पढ़ जाता है एक पत्ता और 13 रुपे बिखता है 14 रुपे भी बिख जाता है और 16 पीस होते है आपको 720 नहीं इस साहीं 2% लेस चल ला है तो यह 2% जब लेस करते हैं तो यह 705 रुपे हो गया अब 960 से अगर भाग करते हैं फिर इसमें 16 पत्ते एक पत्ते में तो अब आपको 11 रुपे 76 पैसे पहले दोस्तों 12 रुपे पढ़ता था अब आपको 11 रुपे 76 पैसे पढ़ रिटेलर को यह 735 रुपे पढ़ता है नारमल अब इसमें अगर 2% लेस कर दिया जाए तो अब यह रिटेलर को 720 रुपे पढ़ गया ठीक है वैसे अब हर जगह प्राइस इसकी अलग-अलग होती है तो आपके छेत्र में कितनी यह चीज हमें आर कमेट जरू किया करिए जा से कम आपको 10 पेटी 5 पेटी इस तरीके का slap पे आपकी scheme करती है सिर्फ एक single पेटी पे scheme नहीं करती है अगर single पेटी लेते हैं तो trade rate से 1.5% करता है ठीक है तो काफी लोगों को confusion होती है कुछ लोग net net rate पे खरीतते हैं कुछ लोग cutting खरीतते हैं कुछ लोग कुछ तरीके से तो काफी ज़्यादा comment करते हैं उनको समझ में नहीं आपाता है ठीक है तो उम्मीद है दोस्तों वीडियो आपको अच्छी लगी होगी यह 50 पैसे वाला और एक रुपया वाले मैंने सेंपू की price आपको बता दी कोई भी confusion है तो comment करें ठीक है और अगर आप हमें Instagram और Facebook पर follow करना चाते हैं तो वहां पर भी follow करें वहां पर भी message कर सकते हैं वहां पर हम आपको reply थोड़ा जल्दी देते हैं ठीक है YouTube पर थोड़ा क्यूंकि comment जल्दी बहुत ज्यादा आते हैं तो बहुत ज्यादा start out करने में समय लगता है ठीक है तो यार उम्मीद है वीडियो आपको सब्सक्राइब जरू करें थैंक्यू दोस्तों